हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, जानने वाले हैं, सीखने वाले हैं कलर मिक्सिंग का कुछ आपको बताऊंगी और फिर अलग से एक डिज़ाइन भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो देखिए, मैंने ना नॉर्मल सा व्हिप क्रीम लिया है और इस व्हिप क्रीम में मैं डालने वाली हूँ ग्रीन कलर। तो एक ड्रॉप डालूंगी ग्रीन कलर और तीन ड्रॉप डालूंगी लेमन येलो कलर। और ये दोनों मतलब कलर मिक्स करने के बाद जो कलर आता है निकल के ना, बहुत ही अमेजिंग सा कलर बनता है। मतलब पिस्ता कलर में भी बिल्कुल नेचुरल सा पिस्ता कलर बन के रेडी होगा। अगर आपको डार्क चाहिए तो कलर और ज़्यादा ऐड करिए, बट ये इतने कलर में भी बहुत ही सुंदर सा कलर बनता है। ये देखिए, मतलब बिल्कुल आपके केक का लुक चेंज कर देगा, इतना खूबसूरत सा कलर बनता है ये। तो मैंने बना लिया और अभी लिया है मैंने एन वन नोज़ल नूर का। आप टू डी ले सकते हैं, अगर आपका टू डी है तो वो भी ले सकते हैं, बट मेरे पास एन वन है, मैंने एन वन नोज़ल लिया है। और देखिए आपको कैसे बनाना है, बस नॉर्मल हल्का सा तिरछा बनाना है, मीन्स हल्का सा तिरका लेके जाना है और आपने पूरे केक को ऐसे ही कवर करना है। डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, कुछ भी नहीं करना है, मतलब इसमें आपको ख़राब होने वाला कोई चांस नहीं है कि मतलब ख़राब हो जाएगी। आप ये ट्राई करिए। फिर मैंने लिया है हल्का सा बेबी पिंक कलर और जैसे मैंने ये चारों चारों तरफ से मैंने घेर रखा है ना केक को, वैसे ही मुझे कवर करना है इस कलर से भी। फिर मैं इसके ऊपर एन वन से ही बना दूँगी रोज़। नॉर्मल सा रोज़ बनाना है, कुछ भी नहीं करना है, बस एक बार से उठाना है और ऐसे घुमा देना है। और ये डिज़ाइन भी ना बहुत ही सुंदर लगती है केक के ऊपर। मैंने ऑलरेडी ऐसे ही एन वन नोज़ल का एक और डिज़ाइन शेयर किया है, बट थोड़ा सा अलग है वो डिज़ाइन। अगर आपने वो नहीं देखी है वीडियो तो आप वो ज़रूर देखिए। ये देखिए मैंने रेडी कर लिया। अब मैं बना अब बना लूँगी लीफ। तो लीफ बनाने के लिए ना ये दोनों कलर जो बचा हुआ था पिंक और ग्रीन, इसमें ही मैंने थोड़ा सा ग्रीन कलर ऐड किया और थोड़ा सा लेमन येलो कलर ऐड किया और फिर ये कलर बना है। तो आपको ना कलर जब भी आपका बच जाता है व्हिप क्रीम, तो हल्का सा आप एक दो ड्रॉप कलर डाल के आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि अगर ये हम डालेंगे तो कौन सा कलर बन के रेडी होगा। तो देखिए मैं लीफ बना दी है लीफ वाले नोज़ल से, और फिर मैं बीच में भी छोटे छोटे से लीफ उसी नोज़ल जिससे मैंने बाहर की नोज़ल लीफ बनाई है ना, उसी से मैं ऊपर वाली भी लीफ बना कर रेडी कर रही हूँ। तो देखिए ये हो गई आपकी रेडी। अब मैं इस पर डालूँगी थोड़े से स्प्रिंकल्स। तो गाइज़ अगर आपको ऐसे ही छोटे छोटे वीडियो देखने हो ना और कुछ टेक्निक जाननी हो, सीखनी हो, हर बार कुछ नई डिज़ाइन देखनी हो, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे ज़रूर करके क्लिक करिए, तभी मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन मिलेगी और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे हर बार। तो ये देखिए मैंने लिया है ना सिल्वर फ्रूट स्प्रे कलर। मैं आपको अंदर दिखाती हूँ कि अगर हमने स्प्रे जहाँ किया है वहाँ कैसा दिख रहा है लुक और जहाँ नहीं किया है वहाँ कैसा दिख रहा है। ये देखिए इस साइड में मैंने बिल्कुल भी स्प्रे नहीं किया है तो देखिए कैसा दिख रहा है और इधर की शाइन देखिए कैसी दिख रही है, ठीक है। तो हल्का सा अगर आप स्प्रे कर देंगे ना तो आपकी केक का लुक थोड़ा सा और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा। ये आपको स्प्रे कलर मिल जाएगा टू हंड्रेड में और ये ट्वेंटी फाइव ग्राम रहेगा और हर रॉ केक शॉप मटेरियल में आपको मिल जाएगा। तो ये देखिए ये रहा आपका केक का फाइनल लुक। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिए और हाँ, इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो ज़रूर कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लेकर आते हैं, कुछ नया सीखते हैं।